Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, आप सबकी डिमांड पर मैं लेकर आ गया हूँ वर्तमान में भारत में कौन क्या अधिकारी पदाधिकारी हैं। हालांकि इससे पहले मैं अगस्त महीने में एक वीडियो अपलोड किया था इससे रिलेटेड, तो अभी तक में काफ़ी कुछ चेंज हो गया है लास्ट दो तीन महीने में। तो ये अभी तक की छब्बीस नवंबर दो हज़ार अठारह तक की फुल अपडेटेड लिस्ट है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा दोस्तों। इस टॉपिक से मैंने पिछली परीक्षाओं में देखा है, जो भी एग्जाम हुए हैं हाल ही में, तो उनमें लगभग दो से तीन क्वेश्चन इस टॉपिक से पक्का पूछा जाता है। तो अभी आगामी अपकमिंग जो भी एग्जाम होने वाले हैं, इस टॉपिक से लगभग आप मान लीजिए तीन से चार क्वेश्चन पक्का पूछा जाएगा। तो आप इस टॉपिक बिल्कुल रट लीजिए, एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। SSC, bank, railway, PSC, police, UP शिक्षक भर्ती, एमपी टीचर एग्जाम और जितने भी स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम है सभी में इस टॉपिक से आप समझ लीजिए कि क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। तो यदि आप इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो आपका इस टॉपिक से पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया दोस्तों तो Subscribe कर लें, जो वीडियो के नीचे रेड कलर में Subscribe बटन है, साथ में जो घंटी उसको जरूर ऑन कर लें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड इसी तरह के डेली वीडियोज़ मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फिर पहला क्वेश्चन दोस्तों, वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? बहुत सिंपल है। तो ये हैं वर्तमान में श्री रामनाथ कोविंद जी हैं। ये सीक्वेंस याद रखिएगा, कई बार ये पूछ लेता है। फोर्टीन्थ नंबर के, चौदहवें नंबर के हैं ये, ठीक है। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है ये। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। ये सर्वाधिक समय तक थे, ठीक है, बारह वर्ष तक थे ये। और राष्ट्रपति की जो न्यूनतम आयु सीमा होती है पैंतीस वर्ष होती है, ठीक है, निर्वाचित होने के लिए, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप, ठीक है। भारत का प्रथम नागरिक होता है भारत का राष्ट्रपति, और तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति ही होता है भारत का राष्ट्रपति। वर्तमान में श्री रामनाथ कोविंद जी हैं। तो इतने फैक्ट आप याद रखिएगा, बेसिक से हर एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर किया करें, मोटिवेट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। तो इस वीडियो में टारगेट रखते हैं दोस्तों बीस हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट वीडियो प्लीज़ लाइक करें, आपको थोड़ी सी मदद मिलती है। वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? वाइस प्रेसिडेंट कौन है? उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू जी हैं। ये तेरहवें नंबर के हैं, ठीक है, तेरहवें नंबर के वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, वाइस प्रेसिडेंट। देखिए दोस्तों, इनकी भी आयु सीमा जो होती है निर्वाचित होने के लिए उपराष्ट्रपति को पैंतीस वर्ष होती है। भारत के पहले जो उपराष्ट्रपति थे वो थे डॉक्टर राधा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। और जो भारत का राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, भारत का उपराष्ट्रपति होता है, तो वर्तमान में श्री एम वेंकैया नायडू जी हैं। तो ये आप फैक्ट बेसिक से क्वेश्चन याद रखिएगा, अक्सर एग्जाम में पूछ लेता है। नेक्स्ट दोस्तों, वर्तमान में भारत के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो ये भी बहुत सिंपल है। वर्तमान में भारत के प्राइम मिनिस्टर है, प्रधानमंत्री हैं मोदी जी, नरेंद्र मोदी जी, पंद्रह नंबर के, ठीक है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। फिर अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये है न्यायमूर्ति रंजन गोगोई, छियालीसवें नंबर के हैं ये। इससे पहले थे दीपक मिश्रा, न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा रिटायर्ड हो गए हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बहुत महत्वपूर्ण अभी हाल में बने हैं ये, अक्टूबर में, रंजन गोगोई छियालीसवें नंबर के, ठीक है। देखिए जो सर्वोच्च न्यायालय की बात हो रही है तो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा है, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचास में हुई थी, ये याद रखिएगा, ठीक है।
और आपको बता दें कि एक मुख्य न्यायाधीश तो तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति जो करता है राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति करता है। भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? हीरालाल जे कानिया। ये बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जितने संभावित क्वेश्चन मैं आपको बताते जा रहा हूँ इसी तरह हर क्वेश्चन में, तो आप मेरे साथ बिल्कुल याद करते चलिएगा, ठीक है। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वर्तमान में कौन है? न्यायमूर्ति रंजन गोगोई, छियालीसवें नंबर के। इससे पहले का भी याद रखिएगा, दीपक मिश्रा, ये भी कई बार पूछ लेता है। और दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल, इसकी पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर इसकी पीडीएफ मैं दे दूँगा। वर्तमान में भारत के महान्यायवादी कौन है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। कौन? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया यानी महान्यायवादी के के वेणुगोपाल। कौन है? के के वेणुगोपाल, ठीक है। देखिए महान्यायवादी क्या होता है ये अटॉर्नी जनरल, तो बता दें कि आपको कि ये भारत का महान्यायवादी भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार यानी लीगल एडवाइज़र होता है तथा भारतीय उच्चतम न्यायालय में यानी सुप्रीम कोर्ट में भारत का सरकार का प्रमुख वकील होता है, ठीक है, एडवोकेट होता है, प्रमुख वकील होता है, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया होगा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? के के वेणुगोपाल, महान्यायवादी हिंदी में। अगला दोस्तों वर्तमान में भारत का महाधिवक्ता यानी सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता। इनकी हाल में नियुक्ति हुई है रिसेंटली, तो याद रखिएगा महाधिवक्ता सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता। नेक्स्ट दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण, वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के चेयरमैन, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के चेयरमैन है आदर्श कुमार गोयल, ठीक है, आदर्श कुमार गोयल, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के चेयरमैन आदर्श कुमार गोयल। फिर नेक्स्ट दोस्तों वर्तमान में भारत के राज्यसभा के सभापति, तो मैंने आपको बताया था कि जो भारत का उपराष्ट्रपति होता है और राज्यसभा का सभापति होता है एम वेंकैया नायडू जी हैं, ठीक है, राज्यसभा का सभापति, ठीक है, तो ये हैं एम वेंकैया नायडू जी। नेक्स्ट दोस्तों राज वर्तमान में भारत के राज्यसभा का उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में भारत के राज्यसभा के उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह, ठीक है। राज्यसभा के वर्तमान महासचिव कौन है? तो राज्यसभा के वर्तमान महासचिव देश दीपक वर्मा। राज्यसभा के वर्तमान महासचिव कौन है? देश दीपक वर्मा है, ये आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में राज्यसभा के विपक्ष नेता विपक्ष कौन है? राज्यसभा का अपोजिशन लीडर कौन है? गुलाम नबी आज़ाद हैं। लोकसभा की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? यानी स्पीकर, लोकसभा की वर्तमान स्पीकर हैं, चेयरमैन वो हैं सुमित्रा महाजन, ठीक है, सुमित्रा महाजन। देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है, लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे, पहले स्पीकर कौन थे? जीवी मावलंकर थे, यानी गणेश वासुदेव मावलंकर थे लोकसभा के पहले स्पीकर। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, स्पीकर कौन थी? वो थी मीरा कुमार, ठीक है। तो ये तीन चार फैक्ट आपको जरूर याद रखना चाहिए, ये अक्सर आए एग्जाम में पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है।
लोकसभा के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? एम थम्बी दुरई है, ठीक है। लोकसभा का वर्तमान उपाध्यक्ष है एम थम्बी दुरई। लोकसभा की वर्तमान महासचिव कौन है? यानी पहली महिला है ये, पहली महिला महासचिव लोकसभा की स्नेहलता श्रीवास्तव, ठीक है। स्नेहलता श्रीवास्तव लोकसभा की वर्तमान महासचिव हैं। देखिए मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि राज्यसभा के महासचिव, तो ये कंफ्यूज मत होइएगा, राज्यसभा के महासचिव देश दीपक वर्मा, जबकि लोकसभा की जो आपको बताया कि वर्तमान महासचिव हैं वो स्नेहलता श्रीवास्तव, तो ये कंफ्यूज नहीं होना है आपको। वर्तमान में लोकसभा का नेता सत्ता पक्ष कौन है? तो ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं। अगला है वर्तमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओम प्रकाश रावत जी हैं बाईसवें नंबर के, ठीक है। वर्तमान में भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुख्य निर्वाचन आयुक्त ओम प्रकाश रावत हैं, ठीक है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है इनकी। और पहले जो भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे सुकुमार सेन थे, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा आता है, भारत के पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन। और वर्तमान में कौन है? ओपी रावत, ओम प्रकाश रावत। अगला दोस्तों चुनाव आयुक्त, इसके अलावा चुनाव आयुक्त कौन कौन है? अशोक लावासा और सुनील अरोड़ा। उपचुनाव आयुक्त कौन है? चंद्रभूषण कुमार, उपचुनाव आयुक्त चंद्रभूषण कुमार है। अगला बहुत महत्वपूर्ण है वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग, सी ए जी, यानी controller and auditor general of India. C A G का फुल फॉर्म क्या होता है? Controller and editor auditor general of India. तो वर्तमान में राजीव महर्षि हैं तेरहवें नंबर के, ठीक है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। सर्वोच्च सेनापति वर्तमान में कौन है? तेनी, तीनों सेनाओं का सेनापति जो भारत का राष्ट्रपति होता है रामनाथ कोविंद जी हैं। फिर ये अगला है दोस्तों वर्तमान में वायुसेना अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में वायुसेना अध्यक्ष है air chief marshal B S Dhanoa, ठीक है, बी एस धनोआ वर्तमान में वायुसेना अध्यक्ष है। वर्तमान में नौसेना अध्यक्ष कौन है? एडमिरल सुनील लांबा जी हैं, ठीक है, नौसेना अध्यक्ष सुनील लांबा। अगला है दोस्तों वर्तमान में थल सेना अध्यक्ष कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल बिपिन रावत, ठीक है। थल सेना अध्यक्ष की बात करें तो बिपिन रावत हैं, नौसेना अध्यक्ष है सुनील लांबा, ठीक है, और वायुसेना अध्यक्ष हैं बी एस धनोआ। तो ये चीज़ें आप याद रखिएगा और इसकी पीडीएफ आप ले लीजिएगा टेलीग्राम से, तो आप इसको दो तीन बार देखेंगे तो आपको चीज़ें पूरी चीज़ें याद हो जाएंगी। अगला है वर्तमान में कैबिनेट सचिव कौन है? कैबिनेट सचिव हैं प्रदीप कुमार सिन्हा, ठीक है, कैबिनेट सेक्रेटरी प्रदीप कुमार सिन्हा है। वर्तमान में प्रधानमंत्री के सचिव कौन है? तो ये हैं भास्कर खुलबे। और भारत के प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव कौन है? ये है नृपेंद्र मिश्रा, ठीक है। प्रधानमंत्री के सेक्रेटरी की बात करें तो भास्कर खुलबे, लेकिन प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव जो है वो है नृपेंद्र मिश्रा। संयुक्त सचिव पीएमओ कौन है? तो ये है गोपाल वागले, ठीक है। ज्वाइंट सेक्रेटरी पीएमओ कौन है? गोपाल वागले। वर्तमान में फॉरेन सेक्रेटरी कौन है, यानी विदेश सचिव कौन है भारत के? विजय केशव गोखले जी हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वर्तमान में विदेश सचिव हैं विजय केशव गोखले। वर्तमान में मुख्य सचिव कौन है? राजीव गाबा है, ठीक है। चीफ सेक्रेटरी कौन है? राजीव गाबा है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था दोस्तों, वर्तमान में भारत के अधिकारी और पदाधिकारी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जितने भी आपके मित्र दोस्त तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट एग्जाम के, सभी के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। वीडियो को ऐसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसके अलावा आपको किस टॉपिक की वीडियो चाहिए आप हमें ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए उस टॉपिक की वीडियोज़ बना दूंगा काफ़ी, ठीक है, सिंपल तरीके से। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा दोस्तों, और आपको किस टॉपिक की वीडियो चाहिए वो बताइएगा, ठीक है। चलिए, तो इस वीडियो को शेयर लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों मैंने कल वीडियो बनाया था कि जितने भी भारत के अभी हाल ही में नाम परिवर्तित हुए हैं, चेंज हुए हैं शहरों के, तो यहाँ पे जस्ट वीडियो एंड स्क्रीन में आएगा, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, आपका दिन शुभ हो। आपको मेरी तरफ से आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। अपने माता पिता का नाम रोशन करें, आप लोग जल्द से जल्द सफल सफल हो, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।